हेलो एवरीवन, आज है 24 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Trident लिमिटेड के बारे में। छत्तीस रुपए का ये शेयर है, गिरावट आज जरूर हल्की सी देखने को मिली है और पिछले कुछ दिनों से लगातार यहां पर गिरावट देखने को मिल रही है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Trident में आखिर ऐसा हो क्या रहा है और लगातार ये शेयर आखिर टूट क्यों रहा है और सपोर्ट अगर बन भी सकता है तो कहां पर बन सकता है। तो वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो छत्तीस रुपए का शेयर है Trident का और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Trident लिमिटेड में साढ़े आठ परसेंट की गिरावट है। इस बीच एक बड़ी रफ्तार थी, इकतालीस रुपीस के आसपास था, एक झटके में टूट गया। थोड़ा बहुत संभलने की भी कोशिश करी तो लगातार अगर आप देखो तो थोड़ा थोड़ा करके ये टूट ही रहा है। इवन एक साल का भी अगर आप ग्राफ देख लोगे तो पिछले एक साल में Trident लिमिटेड के शेयर में अठहत्तर परसेंट का ग्रोथ जरूर है। एक बड़ी रफ्तार आई थी बीस रुपए से जो इसको अड़सठ तक लेकर करी, लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो लगातार लगातार ये टूट रहा है। बीच में पैंतीस रुपए से भी नीचे गया था, बाउंस बैक दोबारा दिखाया, दोबारा अब वहां पर जाने की कोशिश जरूर कर रहा है और डेफिनेटली पैंतीस रुपए तक ये जा सकता है। थोड़ी सी और गिरावट आपको यहां पर अब देखने को मिल सकती है। गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है हाल फिलहाल में वो ये है कि Trident के जो फाउंडर डायरेक्टर है राजेंद्र गुप्ता, उन्होंने स्टेप डाउन किया है। रीजन हेल्थ इश्यू है यहाँ पर और यही एक पहली वजह थी जिससे शेयर में एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी कि Trident के जो फाउंडर एंड चेयरमैन है Rajendra Gupta has expressed his intention to step down as director and non-executive chairman of the company due to health issue and family commitments. तो जाहिर सी बात है भाई, जब कंपनी के फाउंडर और चेयरमैन अगर स्टेप डाउन करते हैं, हालांकि रीजन कोई ऐसा नहीं है, रीजन यही कि भैया फैमिली इश्यू है, हेल्थ इश्यू है, तो इसकी वजह से ये स्टेप डाउन कर रहे हैं। Respecting the request receive from Gupta to relieve his form इस, मतलब उनकी इस जो रिक्वेस्ट है उसको भैया मान भी लिया गया कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कमेटी है, और वो अब यहाँ पर वो नहीं है, ठीक है। तो डेफिनेटली जब कोई बड़ा शख्स निकलता है कंपनी से तो इम्पैक्ट होता है। Gupta while expressing his desire to step down from the position said, after devoting over three decades in Trident, I requested the board of director to relieve me and support to prioritize my overall health and well-being. My family will also be with me to rebuild my physical and emotional well-being. He said, I am hopeful that I will be able to serve once I regain my physical and emotional fitness. उनका यही कहना है कि देखो अगर वो अपनी फिजिकल और इमोशनल फिटनेस है उसको दोबारा रीगेन करेंगे तो डेफिनेटली दोबारा Trident को सर्व करने भी आ जाएंगे। In agreement with the recommendations of nominations and अगर आप कमेटी की अगर हम बात करें इसको लेकर तो डेफिनेटली उनकी जो नौ अगस्त से ही ये इफेक्टिव हो चुका है और कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि उनका स्टेप डाउन कंपनी के शेयर में लगातार गिरावट दिखा भी रहा है। Trident को लेकर अगर आप देखोगे तो मिड कैप शेयर है ये, अठारह हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो 82 लाख के आसपास है। ना ही ज़्यादा मैं कहूँगा ना ही कम कहूँगा, लेकिन दिक्कत यहाँ पर क्या हुई Trident में, गिरावट क्यों आ रही है लगातार? तो देखो जून क्वार्टर के जो जो रिजल्ट्स आए थे उसने काफ़ी कुछ स्टोरी बयान करी है। पहली यह है कि कंपनी के रेवेन्यू भी टूट रहे हैं, कंपनी के प्रॉफिट भी टूट रहे हैं। 1680 करोड़ का इनका रेवेन्यू था जून में, जो इससे पहले मार्च में 1870 करोड़ हुआ करता था। और जहां तक बात करेंगे प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट 130 करोड़ का हमें देखने को मिला है जून में, जो इससे पहले के क्वार्टर में 180 करोड़ था और उससे पहले के क्वार्टर में कंपनी क्वार्टरली 200 करोड़ का मुनाफा करती थी। तो जाहिर सी बात है एक बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है इनके प्रॉफिट्स में भी और इनके रेवेन्यू में भी। उसकी कहीं ना कहीं जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि देखो इनके ऊपर मतलब इनके खिलाफ प्रोटेस्ट भी चल रहे थे गाँवों में। रीजन था कि भाई टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, जाहिर सी बात है पानी का यूजेस ज़्यादा होता है वहाँ पर, जिसकी वजह से जो गांव के लोग थे उन्होंने आंदोलन भी किया था इनके इनके खिलाफ और कहीं ना कहीं कंपनी कुछ दिनों के लिए बंद भी रही थी। यहाँ पर 72.94% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 3.17 एफआईएस के पास है, 0.04 म्यूचुअल फंड के पास है, 0.01 इंश्योरेंस कंपनी के पास होल्डिंग देखने को मिल रही है। हर किसी ने खरीदारी करी है, FIs, mutual fund, insurance company, हर किसी ने खरीदारी करी है जून क्वार्टर में। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, अगेन अच्छी बात है ये। Trident की ये वेबसाइट है, इनका जो मेन बिजनेस है जाहिर सी बात है वो टेक्सटाइल का ही है, होम टेक्सटाइल का इनका सबसे बड़ा मेन बिजनेस है और ज़्यादातर रेवेन्यू जो है वो वहीं से आता है। इसके अलावा paper and stationery and chemical energy का भी इनका बिजनेस देखने को मिल रहा है। कंपनी के कुल मिलाकर बारह जितने शोरूम्स है ऑल ओवर इंडिया में। इसके अलावा कंपनी ऑनलाइन भी अच्छी खासी प्रेजेंस रखती है। इसके अलावा हर छोटी बड़ी दुकान जो होती है, हैंडलूम की जो दुकानें होती है, वहां पर आपको Trident के सामान भी बिकते हुए देखने को मिल जाएंगे। अगर आप डीमार्ट में भी, में भी चले जाओगे तो वहां पर भी शायद आपको Trident के सामान देखने को मिल जाएंगे। खरीदारी करने का सही मौका है, कोई शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड भी पे कर रहा है और सस्ते दाम पर अभी मिल भी रहा है। बाईस का इसका पी है जो सेक्टर एक सौ छत्तीस के मुकाबले कम ही है और यही वजह है कि हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट जो है वो खरीदारी करने की भी सलाह आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। और शेयर होल्डिंग में डेफिनेटली बड़ी खरीदारी देखने को मिली है सभी के द्वारा, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स को, चाहे वो डोमेस्टिक हो, चाहे वो एफ हो। और रिटेल वालों ने हल्की फुल्की बिकवाली यहाँ पर जरूर करी है। देखो Trident मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत ही बेहतरीन कंपनी है जाके खरीदारी कर लो, मैं ये कहूंगा कि हाँ कंपनी अच्छी जरूर है, लेकिन डेफिनेटली जो सिचुएशन अभी यहाँ पर देखने को मिल रही है वो उतनी ज़्यादा भी पॉजिटिव नहीं है। और यही वजह है कि मेरे हिसाब से करेक्शन का इंतजार करना चाहिए, लेकिन अगर सस्ता मिल रहा हो तो डेफिनेटली खरीदारी के मौके Trident में आपको देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। तो Trident कंपनी डेफिनेटली अच्छी कंपनी है, लेकिन जिस तरीके के माहौल से वो गुजर रही है करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है और अगर करेक्शन आता है तो नीचे के लेवल पर आपको गिरावट में इंतज़ार करना ज़रूर चाहिए और वहाँ पर ख़रीदारी के मौके आपके लिए बनते हुए नज़र भी आ सकते हैं। लेकिन उम्मीद यही कहेंगे कि भैया कंपनी के जो रेवेन्यू है, कंपनी के जो प्रॉफिट्स है, वो एटलीस्ट नेक्स्ट क्वार्टर में थोड़े बहुत ऊपर की तरफ हमें देखने को मिले। अगर लगातार इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट कम होते चले गए तो याद रखिएगा कंपनी और ज़्यादा मुश्किल में भी फंस सकती है। कंपनी को भैया यहाँ पर सबसे पहले ये करना होगा कि अपने रेवेन्यू और प्रॉफिट को बढ़ाना पड़ेगा और नेक्स्ट क्वार्टर में अगर कंपनी अच्छा प्रॉफिट दिखाती है तो अच्छी बात होगी, लेकिन अगर नहीं दिखा पाती है तो अगेन एक बड़ी गिरावट के लिए भी आपको तैयार यहाँ पर रहना पड़ेगा। Trident कंपनी अच्छी ज़रूर है, लेकिन कंपनी जिस दौर से गुजर रही है वो फिलहाल थोड़े से उतने अच्छे हालात नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन कंपनी ज़रूर इन सबसे सर्वाइव कर जाएगी, रिवाइव कर जाएगी। तो Trident डेफिनेटली खरीदारी के मौके मेरे हिसाब से 30 से 35 के बीच में देखने को मिल सकते हैं इनिशियल बाइंग के। उसके बाद तो रिजल्ट्स का इंतजार करना पड़ेगा, वो देखना पड़ेगा कि न्यूज़ क्या कह रही है, खबरें क्या निकल कर आ रही है इस कंपनी को लेकर, और कंपनी को जो ग्राफ है वो ऊपर की तरफ बढ़ना भी ज़रूरी है। Trident के अलावा एक और छोटी सी कंपनी है जिसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था अभी 3-4 दिन पहले, और वो थी आलोक इंडस्ट्रीज़। और मैंने कहा था कि 18-19 रुपए का लेवल जब भी आया है खरीदारी के मौके बने हैं, आप चाहे तो उस वीडियो को भी जाकर चेक कर सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Trident लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.